मिडल इस्ट में इस्राइल अपने दुश्मनों को चुन-चुन कर मार रहा है। मिडल इस्ट में महा युध्ध की आहट सुनाई देने लगी है। मिडल इस्ट में तबाही मची तो भारत को आर्थिक मोर्चे पर कई चुनाउतियों का सामना करना पड़ेगा। एनर्जी, सिकरिटी, आर्थिक स्थर्ता और जियो पॉलिटिकल सिटी पर इसका असर देखने को मिलेगा। भारत अपनी कच्चे तेल की दो तिहाई, जरूरतें और आधे से जादा एलनजी का इंपोर्ट पश्रमी एशिया से होकर गुजरने वाले रूट से करता है। भारत ही नहीं दुनिया भर में ओयल ट्रांस्पोटेशन के लिहाद से ये सबसे एहम रूट है। अगर जंग की वजह से ये रूट प्रभावत हुआ तो भारत की एनर्जी सप्लाई पर भारी असर पड़ेगा। इससे शिप्मेंट्स को लंबे रूट्स अपनाने पड़ सकते हैं जिससे इंपोर्ट की लागत के साथ ट्रांस्पोर्ट में लगने वाला वक्त भी बड़ जाएगा। की चीजें भी महंगी होंगी जिससे आम लोगों का बजट बिगड़ेगा मिडल क्लास सबसे ज़्यादा प्रभावित हो सकता है इसका असर पूरी आर्थव्यवस्था और आर्थिक ग्रोथ पर पढ़ेगा सरकार तेल पर सबसेडी देती है अगर तेल की कीमतें ज्यादा पढ़ सकता है इसका ग्रोथ रेट पर भी बुरा असर पढ़ सकता है तो वहीं इधर भारत के इस्राइल और इरान दोनों के साथ रन्नितिक संबने हैं जंग की हालत में इन संबंदों के बीच संतुलन बनानी की चनौती होगी जिसका असर भारत की कुटनितिक इस्थिती पर पड़ सकता है इसके अलावा खाड़ी देशों से भारत के बड़ी व्यापारिक हित जुड़े हैं वहां बड़ी संख्यावे भारती प्रवासी रहते हैं और युद्ध के इस्थिती में उन्हें वापस लोटना होगा जिसका असर अर्थविवस्था और विद आनन टर्बाइन इंधन का निर्याद करता है रडार उपकरण चावल और गेहूं का भी निर्याद होता है इसराहिल से भारत अंतरिक्ष उपकरण पोटेशियम क्लूराइट आयाद करता है मैकनिकल अप्लाइंस हो गए प्रिंटेट सर्किट ऐसी चीज़े हैं जो आयाद क तो वहीं इरान के साथ भी भारत के अच्छे संबन है भारत इरान को चावल चीनी और इलेक्ट्रोनिक मशीन करशी उत्पाद हो गया मीट हो गया इसके मिल्क हो गया चाच हो गई घी प्याज लैसून का निर्याद करता है भारत के बास्मतिय चावल का सबसे ज़ादा अग इरान में ही होता है ऐसे में अगर मिडल इस्ट में हालात बिगड़े तो इरान और इसराइल से भारत का व्यापार प्रभावत होगा जिसका बड़ा असर हमें भारती मार्किट एंडस्ट्री शेर बाजार और दूसरे सेक्टरों पर पड़ता हुआ दिखाई देगा मिडल मिडल इस्ट में रहने वाले लोगों की नौकरियां जाएंगी तो वहीं इस वज़से मिडल इस्ट के ताजा हलाक पर भारत सरकार की नजर भी बनी हुई है